नमो नमः। व्याकरण की इस कक्षा में आपका स्वागत है। Karak Prabhodh के अंतर्गत हम पंचमी से सप्तमी तक की विभक्तियों का अध्ययन करेंगे और इस कालखंड में विशेष रूप से पंचम्यर्थ का निरूपण हम प्रस्तुत करेंगे। अपादानत्वेन पंचमी विभक्ति का प्रयोग पहले हम जानेंगे और अपादान प्रायः अपादान कारक ध्रुवमपायपादानम भीत्रार्थानाम भय हेतु इत्यादि अनेक सूत्रों से अपादान संज्ञा होती है। ध्रुवमपायपादानम इस सूत्र से हम देखते हैं कि अपाय का अर्थ होता है विश्लेष, यानी अलग होना। उसके साध्य होने पर यानी वो विश्लेष होने पर जो ध्रुव है, और ध्रुव शब्द का हम निश्चित अर्थ नहीं करेंगे, इसका अर्थ है अवधिभूतम, जो अवधि बनती है वो कारक अपादान संज्ञक होता है। और उदाहरण से पूर्व में हम ये जानें कि अपादाने पंचमी, इस सूत्र से अपादान में पंचमी होती है। इस प्रकार जितने भी अपादान संज्ञक सूत्र आगे आने वाले हैं सब में अपादाने पंचमी इस सूत्र से पंचमी का विधान होगा। उदाहरण के लिए ग्रामात आयाति, कदाचित यहाँ ध्रुव का वही अर्थ मान लें निश्चय, तो भी धावतः अश्वात पतति, यहाँ पर दौड़ता हुआ अश्व ध्रुव नहीं हो सकता, अतः अवधिभूत ऐसा आचार्यों ने जो अर्थ किया वह निश्चित रूप से उपयुक्त है। इसलिए दौड़ते हुए अश्व से गिरता है, इस स्थिति में धावतः अश्वात, ये धावन जो धावत अश्व है उसकी अपादान संज्ञा होती है और उसकी वहां पर उसका उसमें पंचमी अपादाने पंचमी इस सूत्र से होता है। कदाचित प्रयोग करें कि वृक्षस्य पर्णम पतति, तो ऐसी स्थिति में वृक्ष का संबंध पर्ण से होगा तो कारक संज्ञा नहीं हो पाएगी। इसी प्रकार से जुगुप्सा विराम प्रमादार्थानाम उपसंख्यानम सूत्र में जुगुप्सार्थक, प्रमादार्थक तथा विरामार्थक धातुओं से आचार्य ने आ, उसकी अपादान संज्ञा की है। जैसे पापात जुगुप्सते, विरमति, धर्मात् प्रमाद्यति, ऐसी स्थिति में इनसे पंचमी का विधान आचार्य ने किया है। अपादान संज्ञक दूसरा सूत्र है भीत्रार्थानाम भय हेतु। सूत्र में भी भी और त्रा इन धातुओं के प्रयोग में जो भय का हेतु है उसकी अपादान संज्ञा होगी। भी माने डरना और त्राण माने त्रा धातु, त्रयी माने त्रयी पालने बचाना, तो चोराद बिभेति, यहां पर भय का कारण भी चोर है। और अगर कहें कि चौरात त्रायते, तो यह त्राण का जो त्राण जिससे हम करना चाहते हैं यानी वही भय का कारण है, इसलिए भय हेतु चोर है, इसलिए वहां पर दोनों स्थितियों में उसकी अपादान संज्ञा हो जाएगी।
अरण्य विभेति आदि स्थलों में वहाँ पर आधार है, इसलिए अधिकरण संज्ञा होने से वहाँ पर हमको अपादान संज्ञा प्राप्त नहीं होती है। इसी प्रकार से पराजय रसोढ़, इस सूत्र में असोढ़, ये दो सहधातु में त प्रत्यय है, वो भाव में है, न सोढ़ इति असोढ़। तो असह्य अर्थ में जो परा उपसर्ग पूर्वक जी धातु के प्रयोग में जो असह्य अर्थ होगा, जिससे हम भयभीत होते हैं, जिसको हम सहन नहीं कर सकते, उससे उसकी अपादान संज्ञा होती है, जिससे हम कष्ट प्राप्त करते हैं। जैसे अध्ययनात् पराजयते, कोई अध्ययन से पराजित होता है, ऐसा हिंदी में अर्थ हो रहा है, परंतु अध्ययन से भयभीत होता है, अध्ययन से हार मानता है, ऐसा तात्पर्य है। पराजयते का जब हम अर्थ पराजित करता है, ऐसा भी अर्थ होता है, और शत्रुन पराजयते ऐसा अर्थ जब हम देखते, ऐसा प्रयोग जो हम देखते हैं, वहाँ पर शत्रु असह्य अर्थ नहीं है, वहाँ पर कर्तुरीप्सितमम कर्म से उसकी कर्म संज्ञा होती है। इसी प्रकार से हम आगे देखते हैं कि वारणार्थानाम ईप्सितः, इस सूत्र से वारणार्थक जो धातुएँ होती हैं, वारण माने प्रवृत्ति विघातो वारणम, प्रवृत्ति को रोकना वो वारण है, और वारणार्थक धातुओं में जो इष्ट होता है, ईप्सित होता है, आप तुम इष्ट, आप तुम इष्ट ईप्सितः, तो उसकी अपादान संज्ञा होती है। जैसे यवेभ्यो गाम वारयति, जौ से गाय को अलग करता है, यानी उसको, उसकी प्रवृत्ति, गाय की प्रवृत्ति को रोकता है। अब जौ हमारा ईप्सित है, अब जो गौ है, गाम जो प्रयोग किया है वो ईप्सित तम होने से वहाँ पर उसकी कर्म संज्ञा है। यहाँ पर आ, हम अंतर्धौ येन आदर्शनमिच्छति, इसका भी हम, ये भी एक महत्वपूर्ण सूत्र है। अंतर्धि माने व्यवधान, और व्यवधान होने पर यत कर्तृक माने जो व्यवधान जिससे हम दर्शन का जो कर्ता नहीं, जो दर्शन का कर्ता होता है, यानी जो न देखे, इस प्रकार से न देखने का जो कर्ता होता है, देखने का कर्ता और न देखने का कर्ता एक ही होगा। जो देखने का कर्ता है वही न देखने का कर्ता हम उसको बना रहे हैं, तो जिससे हम छिपना चाहते हैं उसकी भी अपादान संज्ञा होती है, और अपादान में पंचमी हमने पढ़ी है। तो मातुर निलीयते कृष्ण, कृष्ण माता से छिपता है, यहाँ पर यत्कर्तृकम व्यवधानम भवति, यानी माता जिसकी कर्ता है ऐसा छिपना, यानी माता न देखे, इस कारण से हमने उसकी अपादान संज्ञा की है। इसी प्रकार से आख्यातोपयोगे सूत्र से भी जो आख्याता होता है, व्याख्याता होता है, उसकी उपयोग शब्द महत्वपूर्ण है। आख्याता उपयोगी, उपयोगे नाम नियम पूर्वक विद्या स्वीकारे, तो नियम पूर्वक विद्या स्वीकार करने में जो आख्याता, वक्ता या व्याख्याता होता है उसकी अपादान संज्ञा होती है। जैसे उपाध्यायात अधीते, अब नटस्य गाथाम शृणोति, यहाँ गाथा सुनने का जो कार्य है वो एक दो दिन में पूरा हो जाएगा, उसमें नियम पूर्वक विद्या स्वीकार का कोई तात्पर्य नहीं है, इसलिए वहाँ पर उसकी अपादान संज्ञा नहीं होती है। इसी प्रकार से जनु, जनि कर्तु प्रकृति ही, जनिर्नाम जन्म। तो जन्म में जो जायमान है, उत्पन्न होने वाला है, उसका जो हेतु है, उसकी भी अपादान संज्ञा होती है, जैसे ब्रह्मण प्रजा प्रजायन्ते। तो प्रजा जो है, वो यहाँ पर जायमान है, उसकी जो प्रकृति है, यानी ब्रह्म, उसकी अपादान संज्ञा होती है और उसमें पंचमी होती है। इसी प्रकार से भुव प्रभव, इसमें भू धातु है भू का मतलब है भवनम भू। तो भू का जो कर्ता है, वो प्रभव। तो जो जहाँ से उत्पत्ति का जो स्थान है, वो प्रभव है। और उसकी अपादान संज्ञा होगी, जैसे हिमवतो गंगा प्रभवती। तो गंगा प्रभवती प्रभव होने का जो करता है, उत्पन्न होने की जो करता है, निकलने का, उद्गम हो, होने का जो कर, कर्त्री है, वो गंगा जी हैं। और जहाँ से निकलती हैं, जो वो जो प्रभव है, वो हिमवान है, इसलिए उसकी अपादान संज्ञा इस सूत्र से हुई। इसमें उप उपपदत्वेन भी पंचमी प्राप्त होती है और ऐसे बहुत सारे सूत्र हैं, जैसे अन्यारादितरे इत अन्यारादितरर्थे दिक् शब्दांचुत्तर पदाजाहि युक्ते इन शब्दों के योग में भी पंचमी होती है। जैसे उदाहरण के लिए यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि इतर शब्द अन्य से ही उसका ग्रहण हो जाता है, इसलिए इतर का ग्रहण प्रपंच के लिए, विस्तार के लिए कोई उसका अन्य प्रयोजन नहीं है। तो उदाहरण के लिए अन्यो भिन्न इतरो वा कृष्णात, यहाँ पंचमी हो गई। आरात वनात, माने वन वन के दूर और समीप दोनों अर्थों में आरात का प्रयोग होता है तो यहाँ आरात के योग में पंचमी हुई। ऋते कृष्णात, यहाँ ऋते के योग में पंचमी हुई और पूर्वो ग्रामात, दिक शब्द है पूर्व, उसके योग में ग्राम शब्द से पंचमी विभक्ति। और दिक शब्द का ऐसा दिक दृष्ट शब्द का हम ऐसा अर्थ करते हैं, दिक दिक शब्द का दिशि दृष्ट शब्द दिक शब्द। इस प्रकार से उसकी भी अपादान, उसमें उसमें भी पंचमी का प्रयोग होता है। कर्म प्रवचनियों में भी पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। अपपरिवर्जने, आंग मर्यादा वचने इत्यादि शब्दों, इत्यादि सूत्रों से हम अप और परि और आंग की कर्म प्रवचनीय संज्ञा होती है और ध्यातव्य है कि पंचम्यपांग परिभी इस सूत्र से पंचमी का विधान होता है और इस प्रकार से हम प्रतिनिधि प्रति प्रतिनिधि प्रतिदान ये प्रतिदान इस सूत्र से प्रति की कर्म प्रवचनीय संज्ञा होती है और प्रतिनिधि प्रतिदाने च यस्मात् इससे वहाँ पर पंचमी का विधान होता है। हम पंचमी विभक्ति के इस प्रकरण को हेतु पंचमी की, के साथ हेतु पंचमी का भी विचार हमको करना चाहिए। वहाँ पर भी हेतु के योग में पंचमी होती है। इस प्रकरण को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।